Hello everyone, this is Amit Pandey, welcome to our platform social school by Unacademy. तो कैसे हैं आप लोग? तो भाई आज के इस लेक्चर की हम बात करें तो आज हम क्या करेंगे, आज हम लेक्चर नंबर फोर करेंगे। भाई किसका लेक्चर नंबर फोर करेंगे? तो भाई जो भी बच्चे जो पहले के लेक्चर देखते हुए आ रहे हैं, एक पूरी क्रोनोलॉजी फॉलो कर रहे हैं जैसे हिस्ट्री में फॉलो की जाती है, तो आज हम the rise of nationalism Europe का लेक्चर नंबर फोर करेंगे। अच्छा, अब तक की हम बात करें, अब तो अब तक हमने कई सारे जो टॉपिक्स हैं इस चैप्टर में पढ़ लिए हैं और इतने ही टॉपिक्स अभी बचे हुए हैं, मतलब आधा, ऑलमोस्ट आधा चैप्टर जो है बचा हुआ है और जिसमें आगे भी कई सारे जो इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं वो आने वाले हैं। एग्जाम पर्सपेक्टिव से की बात बात करूं मैं तो उसके लिहाजे से भी ये जो चैप्टर है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अब तक जो हमने पढ़ा यानी कि लेक्चर नंबर वन, टू, थ्री, इन तीनों ही लेक्चर में हमने जो कहानी है ना हमारी उसको कंटिन्यू किया है। जैसे आप मूवीज वगैरह देखते हो ना, उसमें part one, part two, part three करके आता है सीरीज वगैरह में, आप तो देखते हो कि भाई नेटफ्लिक्स वगैरह, तो यहां पर भी हम वही कर रहे हैं और हम ऐसे कहानी को पढ़ रहे हैं ताकि आपको ऐसा फील ना हो कि हम कुछ अलग ही टॉपिक पढ़ रहे हैं या फिर आप रिलेट ना कर पाओ, एक क्रोनोलॉजी को फॉलो ना कर पाओ, एक टाइमलाइन को फॉलो ना कर पाओ। तो मैं आपको ऐसे करके पढ़ा रहा हूं कि हर जो टॉपिक है ना वो आपको जुड़ा हुआ लगे, है ना। तो अब तक हम बात करें तो पिछले ही लेक्चर में मैंने क्या क्या बताया था आपको कि नेपोलियन जो होता है ना वो रूल में आ जाता है, पावर में आता है 1804 में, और भाई जब वो पावर में आता है तो कई सारे जो रिवॉल्यूशनरी चेंजेस जो होते हैं एडमिनिस्ट्रेशन में वो लाता है और जनता, कुछ जनता उसकी फैन हो जाती है, कुछ के लिए वो विलन होता है, तो नायक नहीं खलनायक हूं मैं, तो ऐसा कुछ सीन था उसके साथ में। लेकिन जितने दिन तक, जितने साल तक उसने रूल किया तो उसने बहुत ही एफिशिएंटली रूल किया, है ना। और वो काफी एम्बिशियस था, ये भी मैंने बताया था, आई टोल्ड यू ना, बहुत ज्यादा एम्बिशियस था भाई, उसको पूरे यूरोप पे कंट्रोल करना था और उसने कई सारी टेरिटरीज को कंट्रोल भी कर रखा था, एक्वायर भी किया था उसने। अब क्या हुआ भाई, तो मैंने पिछले ही लेक्चर में आपको बताया था जहां पर हमारी कहानी जो है वो एंड हुई थी 1815, है ना। ये जो साल था ये बहुत ही, आप बोल सकते हो बुरा साल रहा किसके लिए, नेपोलियन के लिए। 1815 में क्या हुआ भाई, ये नेपोलियन भाई साहब जो होते हैं हमारे, हमारे मूवी का जो मेन हीरो था, कैरेक्टर जो था, है ना, गेम ऑफ थ्रोन्स बन के जो मेन कैरेक्टर था मरते जा रहे हैं, तो किसी ने गेम ऑफ थ्रोन्स देखा होगा ना तो उसके बारे में बात कर रहा हूँ, बाकी इतना माइंड करने की जरूरत नहीं है, मैं समझाता हूँ आपको। 1815 में क्या हुआ भाई, 1815 में वाटरलू का बैटल हुआ और भाई ये जो नेपोलियन भाई साहब जो थे वो हार जाते हैं, है ना। और जब नेपोलियन भाई साहब जब हार जाते हैं ना तो यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे एक बहुत बड़ा बदलाव, बहुत बड़ा चेंज देखने को मिलता है। अब ना यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो है क्वेश्चन पूछना सर क्या हुआ नेपोलियन के साथ में, फिर नेपोलियन बुक में तो उतना ही बताया गया है, मैंने बोला ना एनसीईआरटी में बहुत ही लिमिटेड चीजें बताई गई हैं, आपको अगर एक्स्ट्रा पढ़ना है तो आपको एक्स्ट्रा रिसर्च करनी पड़ेगी, है ना। तो कोई बात नहीं, मैं हूं ना। तो यहाँ पे हुआ ये कि भाई नेपोलियन हार जाता है लेकिन उसको मारते नहीं है। अब बहुत सारे बच्चे ये सोचते हैं कि भाई नेपोलियन को मार दिया होगा, है ना, वो बैटल में मारा गया होगा, नहीं, मरा नहीं था, उसको एग्जाइल दिया गया था और उसको फ्रांस से लगभग बहुत ज्यादा दूर, हजार मील दूर कहीं किसी आइलैंड पर भेज दिया गया था। उसको एग्जाइल का मतलब होता है देश निकाला देना, है ना। और वो जो एक आइलैंड था उस पर बाकी का उसने जो जीवन है वहां पर अपना व्यतीत किया भाई, बाकी का जीवन जो है उसने स्पेंड किया वहां पर। और शायद 1824 में, डेट एग्जैक्ट याद नहीं है मेरे को, उसकी डेथ हो जाती है। और ऐसा बताते हैं कि इसको ना बीमारी थी कोई, उसको शायद ब्लैडर में कैंसर था, कोई कहते हैं स्टोन था, तो उसकी वजह से जो है इसकी मौत हो गई थी, है ना। तो यही स्टोरी थी नेपोलियन की। उसके बाद में इसके जो पूरे साल जो है काफी अच्छे नहीं रहे, लेकिन हाँ ये ऐसा गलत है कि वो बैटल में मारा गया था, बैटल में मरा नहीं था वो, है ना। उसके बाद उसको एग्जाइल दे दिया गया था। अब आप कहोगे सर फिर उसके बाद क्या हुआ, तो देखो उसके बाद हुआ क्या, मैंने आपको कल ही बताया था कि वेना कांग्रेस होती है, मतलब जितने भी देश जो थे जिन्होंने नेपोलियन को हराया था, जितने भी स्टेट्स थे, यानी, यानी कि देश तो नहीं बोल सकते उस टाइम पर, देश जैसा कॉन्सेप्ट ही नहीं था, लेकिन जितने भी नेशन एम्पायर्स जो थे, एम्पायर बोल सकते हो आप, तो जितने भी एम्पायर जो थे, रशियन एम्पायर, प्रूशियन एम्पायर, है ना, ऑस्ट्रियन एम्पायर, तो जितने भी एम्पायर्स थे वो साथ में मिलते हैं और जब वो मिले तो उसको एक नाम दे दिया गया वेना कांग्रेस, है ना। तो वहां पर ट्रीटी ऑफ वेना होती है और वहां पर डिसीजंस लिए जाते हैं कि भाई अब करना क्या है आगे, ठीक है, हमने नेपोलियन को तो हरा दिया, तो आगे अब क्या करना है, आगे करना क्या है अब। तो यहां पर क्या होता है भाई, जितनी भी टेरिटरी नेपोलियन ने एक्वायर करके रखी थी उसको रीडिस्ट्रीब्यूट कर लिया जाता है। याद करो, यही बताया था मैंने लास्ट लेक्चर में, यही बताया था ना, ठीक है। तो भाई याद करते रहना, पूरा रिवीजन हो जाता है आपके हर लेक्चर में। और भाई एक रिक्वेस्ट है, जो भी बच्चे नए हैं ना, तो प्लीज उनसे एक रिक्वेस्ट है कि पिछले जितने भी पार्ट्स हो गए, पार्ट वन टू थ्री, अगर डिटेल में आपको पढ़ना है तो प्लीज उसको आप जो है थोड़ा सा रिवाइज कर लो और अच्छे से क्लियर हो जाएंगी चीजें। अच्छा, फिर मैंने बताया क्या हुआ, फिर एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंज हुआ, मैंने बताया था आपको कि फ्रांस में फिर से बर्बन डायनेस्टी को जो है रीस्टैब्लिश किया जाता है, है ना। और बर्बन डायनेस्टी को रीस्टैब्लिश किया जाता है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि बर्बन किंग ही जो है राजा बनेगा। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि सर एक बात बताओ कि वहां पर 1815 में फिर से बर्बन डायनेस्टी आ जाती है तो किंग बना कौन? ये आपकी बुक में नहीं दे रखा, ये आपके एनसीईआरटी में नहीं दे रखा, कभी पूछ लेना, एनसीईआरटी में नहीं दे रखा, देख लो पूरा उठा के कि कौन जो है किंग बना 1815 के बाद बर्बन डायनेस्टी से कौन किंग बना, क्योंकि 1789 में कौन था, लुई 16 था। तो यहां पर <laughs> लुई एटी, अ, सेवनटीन जो है शायद, है ना, उसका जो नेक्स्ट, उसका जो भाई था लुई 17, वो जो है शायद राजा बन जाता है। एक बार थोड़ा चेक कर लेना, लुई 17 था 18 था, लेकिन उसका जो नेक्स्ट पार्ट, जो उसका भाई जो था ना, मतलब जो लुई 16 का भाई जो था, उसको एग्जाइल दे दिया गया था, बाद में वही जो है राजा बन जाता है, ठीक है ना। और 1824 तक वो रूल करता है, उसके बाद जो है उसको भी हटा दिया जाता है। तो ये सब जो है चल रहा था कहां पर, फ्रांस में। तो मैंने क्या बोला भाई, मैंने बोला ये कि 1815 में क्या होता है, कंजर्वेटिव जो होते हैं उनका फिर से जो है, जो एक होता है ना, एक कंट्रोल जो होता है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है 1815 के बाद। और यहां पे दूसरी तरफ जो लिबरल्स जो थे, है ना, मतलब जो हीरो थे हमारे मूवी के, ये हार जाते हैं, कुछ टाइम तक हार जाते हैं। मतलब होता है ना पार्ट वन में वो हार गए हैं, अभी उन्होंने हार नहीं मानी लेकिन वो हार चुके हैं, लिबरल्स जो है हार चुके हैं और वो अंडरग्राउंड हो जाते हैं। ये कहानी हमने पिछले ही लेक्चर में देखी थी। तो सर अब क्या होगा, है ना, मतलब 1815 से 30 के बीच में क्या हुआ सर, कुछ तो हुआ होगा ना, क्योंकि हम जो कहानी है हमारी स्टार्ट कहां से होगी, 1830 से होगी, है ना, 1830 से होगी। अब इस बीच भी बहुत सारी चीजें हुई होंगी, कुछ तो पकड़ा होगा ना, कुछ तो चीजें स्टैब्लिश की जा रही होंगी, है ना। तो आपने एक नाम सुना है आपने, सीक्रेट सोसाइटीज, सीक्रेट सोसाइटीज।
है ना। इनके नाम में क्या है, इनके नाम में ही सीक्रेट है, तो मतलब एक कुछ ना कुछ तो कर रहे होंगे जो जो किसी को पता ना हो, यानी कि जो कंजर्वेटिव्स हैं उनकी नजरों में ना आए वैसी कोई चीज है, जो वैसी जो सोसाइटी जो है वो अंडरग्राउंड जो है फॉर्म की जा रही थी, किसके अगेंस्ट, इन कंजर्वेटिव्स के अगेंस्ट, इन राजाओं के अगेंस्ट, है ना। तो यहां पर हुआ क्या, 1815 से 30 के बीच में अगर आप देखोगे तो कई सारे चेंजेस हुए, क्योंकि यहां पर हुआ क्या, अब सुनो, यहां पे, यहां पर अब जो भी लिबरल अपने हक की आवाज उठाता था, अपने राइट्स के लिए लड़ता था, तो उसको या तो एग्जाइल कर दिया जाता था या मार दिया जाता था उसको। क्योंकि यहां पर ये जो ड्यूक मेटरनिक था जिसने चेयर किया था वियना कांग्रेस को, मैंने बोला था ना ये कट्टर था भाई, कट्टर कंजर्वेटिव था ये, ये बिल्कुल भी किसी भी तरह की जो लिबरल चीजें हैं उनको जो है ये टॉलरेट नहीं करता था बंदा ये, है ना। तो इसके एक स्टेटमेंट है ना, इसका एक बहुत ही स्टेटमेंट फेमस हुआ था, एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है कि when France sneezes the rest of the Europe catches cold. तो यही तो उसने बोला था। इसका मतलब क्या था कि भाई अगर फ्रांस में कुछ भी हो जाए तो पूरे यूरोप को सर्दी हो जाती है भाई, पूरे यूरोप को उससे तकलीफ होती है, क्योंकि मेन सेंटर ही क्या कौन था, मेन मेन सेंटर इस रिवॉल्यूशन का, इस नेशनलिज्म का मेन सेंटर ही कौन था, वो फ्रांस था। तभी इसने बोला था कि भाई अगर फ्रांस को ना जुकाम छींक भी आ जाए तो पूरे यूरोप को, यूरोप तो पूरा कॉन्टिनेंट है ना जिसमें फ्रांस भी आता है, पूरे यूरोप को कोल्ड हो जाता है। तो ये स्टेटमेंट किसने दिया था, ये स्टेटमेंट ही ड्यूक मेटरनिक था। और वो, वो जो बंदा था ना वो कहता था ये जो लिबरल्स है ना, ये हमारे जो हमारे जो सोशल ऑर्डर चला आ रहा है इसको खत्म कर देंगे। तो वो बहुत ज्यादा नफरत करता था, मतलब ऐसे लोगों से, लिबरल से बहुत ज्यादा नफरत करता था। अब ऐसों की ही सरकार आ गई, गवर्नमेंट भी ऐसे लोगों की आ गई थी, तो यहाँ पे जो लिबरल्स थे बेचारे छुपे छुपे घूम रहे थे, अंडरग्राउंड हो गए थे, है ना। फिर इन्होंने क्या किया भाई, अब देखो इनको अपनी एक्टिविटीज, अपनी जो आइडियोलॉजीज हैं उनको स्प्रेड करना है। अब ये खुले में कर नहीं सकते, ओपन में करोगे तो मारे जाओगे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने सीक्रेट सोसाइटीज बनानी शुरू कर दी। अब इसके नाम में ही सीक्रेट है, तो इसका मतलब क्या हुआ, चुप चुप के कुछ न कर रहे हैं, मतलब ये अपनी जो आइडियोलॉजीज हैं ये बिना किसी को पता लगे, मतलब बिना किसी किसी को, मतलब कंजर्वेटिव्स को पता लगे, ये अपनी जो आइडियोलॉजीज हैं ये लोगों तक पहुंचा रहे हैं, है ना। तो इसके बारे में हम बात करेंगे। तो ये सारे जो टॉपिक्स हैं हमने पूरे कवर कर लिए हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे आप जो सबसे पहला टॉपिक जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे द रिवॉल्यूशनरीज, है ना। पहला टॉपिक होगा हमारा द रिवॉल्यूशनरीज, फिर दूसरा जो टॉपिक होगा वो होगा द एज ऑफ रिवॉल्यूशन। अब ये जो ये जो रिवॉल्यूशनरीज जो थे इन्होंने कौन कौन सी एक्टिविटीज की, तो फाइनली बम कब फूटा 1830 में, है ना। मतलब इनकी जो मेहनत थी पंद्रह साल की, 1815 में हार गए ये लोग, है ना, अंडरग्राउंड हो जाते हैं। और फिर 1830, इस पंद्रह साल में, इन पंद्रह सालों में, इस पंद्रह इन पंद्रह सालों में क्या हुआ भाई, बहुत सारी एक्टिविटीज हुई। पहले उसके बारे में बात करेंगे इस टॉपिक में हम, है ना। उसके बाद जब इनका पूरा काम खत्म हो जाता है, बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं, फिर से एक अपहीवल होता है। कब होता है, 1830 में। और ना हम सिर्फ फ्रांस की बात करेंगे, हम दो तीन कंट्रीज की और बात करेंगे। हम हम बात करेंगे बेल्जियम की, हम बात करेंगे फ्रांस की, हम बात करेंगे ग्रीस की, तो इन सब की जो हम बात करेंगे, ठीक है ना। तो यही आज के हम टॉपिक में, आज की क्लास में जो है पढ़ने वाले हैं, तो थोड़ा सा रिलेट करते रहना है ना। तो मैंने पूरा रिलेट करवा दिया आपको। पिछले कहानी हमने स्टोरी जो थी, पिछली कहानी जो थी हमने 1815 पे खत्म की थी। अब हमारी कहानी 1850 से ही कंटिन्यू होगी और यहाँ पे और सारी हम चीजें जो है देखेंगे कि 1850 से 30 के बीच में क्या हुआ, उसके बाद 1830 में क्या हुआ, क्लियर हुआ ना? और अगली क्लास में हम 1848 के बाद की कहानी को शुरू करेंगे। तो यार ये सारी जो चीजें ना, थोड़ा सा क्रोनोलॉजी टाइमलाइन को पकड़ते हुए चलना, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है ना। पता नहीं कौन कहते हैं भाई कि हिस्ट्री बोरिंग है, हिस्ट्री बोरिंग है। और भाई आगे बढ़ने से पहले एक अनाउंसमेंट आपके लिए भाई, अगर आप टेंथ में सीरियस होकर पढ़ना चाहते हो, मतलब ऐसा नहीं है कि डिस्ट्रैक्शन के साथ पढ़ रहे हो, यूट्यूब पे दस वीडियो देख रहे हो, डिस्ट्रैक्ट हो गया, ऑब्वियसली बात है। अगर आप सीरियस होकर पढ़ना चाहते हो तो भाई प्लस कोर्सेज भी अवेलेबल है Unacademy पे, जिसको आप अवेल कर सकते हो। अभी जो है ऑफर चल रहा है 25% जो है यहाँ पर ऑफ है, और ये जो ऑफर है थर्टीथ ऑफ अप्रैल तक ही वैलिड है। तो आप मेरे कूपन CODE जो है ए पी जीरो फाइव, इस कूपन CODE को अप्लाई करके आप डिस्काउंट ले सकते हो, 25% फ्लैट ऑफ होगा। तो आपको ये जो प्राइजेस हैं वो पे करने की जरूरत नहीं है, आपको ये वाले जो प्राइजेस हैं वो पे करने हैं, ठीक है ना। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब आगे हम अपने टॉपिक्स की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक हमारा द रिवॉल्यूशनरीज है ना। तो द रिवॉल्यूशनरीज की हम बात करें तो 1815 के बाद क्या हुआ भाई, एक डर का माहौल था भाई, डर का माहौल है। डर का माहौल किसके बीच में था? तो लिबरल्स के बीच में था कि भाई मारे ना जाए कहीं, है ना। अब इसी के लिए अब देखो हमें अपनी आइडियोलॉजी को फैलाना, हमें अपना काम तो रोकना नहीं है, काम तो करना है, कॉन्टिन्यूस करना है। तो यहां पर सीक्रेट सोसाइटी स्टैब्लिश होनी शुरू हो जाती है। अब ये जो सीक्रेट सोसाइटी जो थी ना, ये रिवॉल्यूशनरी जो थे इनके द्वारा जो है बनाई हुई सीक्रेट सोसाइटीज थी। और ऐसा नहीं था सिर्फ फ्रांस में थी, फ्रांस के अलावा इटली है ना, स्विट्जरलैंड, जर्मनी, इन सब में जो है अलग अलग जो लोग हैं, रिवॉल्यूशनरी जो हैं, वो सीक्रेट सोसाइटीज को बना रहे थे। जैसे हमारे इंडिया में भी तो बना था, तो जैसे इंडिया की हम बात करें भगत सिंह वगैरह, राजगुरु, सुखदेव, तो यहां पर भी इंडिया में भी ये कॉन्सेप्ट चला था। अगर आप थोड़ा सा मूवी देखना, भगत सिंह करके मूवी है वो देखना, वहां पर भी आपको ऐसे कुछ ग्लिम्स देखने को मिलेंगे। कुछ ऐसे संगठन बने थे जो अंग्रेजों से छुपकर, हमने क्या किया था, हम अपने रिवॉल्यूशनरी चीजों को जो है प्रमोट कर रहे थे, अंग्रेजों को पता नहीं था, अंडर द टेबल, है ना। तो ये सारी जो चीजें चल रही थी to be revolutionaries at at this time. हाँ, अगर उस टाइम पर 1815 की बात की हम बात करें कि जब कंजर्वेटिव्स आ गए थे, कंजर्वेटिव्स का रूल था, तो वहां पर ना रिवॉल्यूशनरी होने का मतलब क्या था कि आप किसके अगेंस्ट हो, तो आप एक जो मोनार्किकल फॉर्म जो है गवर्नमेंट की है ना, उसके अगेंस्ट हो आप। और अगर आप ऐसे करते हो पकड़े गए ना, तो आपको सीधा मार दिया जाएगा या फिर बाहर निकाल दिया जाएगा आपको, आप बच नहीं पाओगे। तो ऐसे टाइम पर सीक्रेट सोसाइटीज बन रही थी, है ना। और इन सीक्रेट सोसाइटीज का काम ही यही था कि भाई हमारी जो यूथ है, है ना, हमारी जो मिडिल क्लास है, गरीब जो लोग हैं, इनको इन, इनको सबको ना, इन सबको मतलब बताया जाए इन सब चीजों का कि यार देखो ये जो राजा है, ये जो ये जो कंजर्वेटिव जो है ना, ये कुछ होने नहीं देंगे। हम ऐसे ही एक होता है ना, एक जो फीलिंग होती है नेशन स्टेट की, एक टर्म बहुत यूज हुआ है चैप्टर में, नेशन स्टेट। तो नेशन स्टेट का मतलब क्या होता है कि भाई एक ऐसा स्टेट जहां पर जो लोग रह रहे हो या फिर ग्रुप ऑफ जो पर्सन हैं, उनका शेयर्ड कल्चर हो, शेयर्ड हिस्ट्री हो उनकी, शेयर्ड लैंग्वेज हो उनकी, और उससे एक ऐसी ऐसी फीलिंग आए कि वो समझे कि हम सब एक हैं, है ना। और ऐसे ही जो ग्रुप ऑफ पर्सन जो हैं, ग्रुप ऑफ पीपल जो है, वो क्या करेंगे, नेशन को फॉर्म करेंगे। तो ऐसे ही हम क्या बोल देते हैं, इसको ही हम बोल देते हैं नेशन स्टेट। आज की हम टाइम की बात करें, प्रेजेंट टाइम की हम बात करें, तो हम किसमें रह रहे हैं, हम नेशन स्टेट में ही तो रह रहे हैं ना। अगर भाई आप यूपी से हो, बिहार से हो, एमपी से हो, और कहीं आप बाहर जाओगे यूएस वगैरह में, तो आप ये थोड़ा ना बोलोगे आप यूपी से हो, आप क्या बोलोगे, we all are from India, है ना, इंडिया से हो आप, भारत से हो। क्लियर हुआ ना। तो यहां पर ये जो फीलिंग्स थी ना, ये जो रिवॉल्यूशनरीज थे वो डेवलप करवा रहे थे धीरे धीरे, ठीक है ना। ये सारी जो चीजों की बात हो रही है। अब इसमें से ना आप देखोगे जो सबसे आप बोल सकते हो एक जिस बंदे ने बहुत ज्यादा रिवॉल्यूशन लाया, एक बहुत बड़ा जो रिवॉल्यूशनरी चेंजेस लाया, जैसे हम बात कर सकते हैं हमारे जैसे इंडिया में गांधी थे ना, तो यहाँ पे गुसेपे मजीनी, अगर मैं इस इंसान के बारे में बात करूं ना, ये इंसान यूरोप का गांधी था। हाँ सच में, ये मतलब he was a, he was a person जिसने, आप सोच भी नहीं सकते किस तरीके से लोगों को बताया है nationalism का मतलब, नेशन स्टेट का मतलब। और इसकी वजह से आप देखोगे कि पूरे यूरोप में ना कई सारे चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। जैसे हमारे देश में भी तो थे ना महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव, ये सब कौन थे? ये रिवॉल्यूशनरी भाई, सब थे रिवॉल्यूशनरी। अब उनमें से एक सबसे इंपॉर्टेंट की हम बात करें तो गांधी जी को मान लिया जाता है, है ना। तो गांधी के बारे में आप पढ़ोगे, उन्होंने भी तो यही किया था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाया, बहुत सारे मूवमेंट चलाए। तो ऐसे कौन थे? ऐसे इटली के कौन थे? इटली के ये गुसेपे मजीनी थे। इनका जो जन्म है वो 1807 में हुआ था। कब हुआ था? 1807 में, जेनेवा में हुआ था इनका जन्म। उसके बाद क्या हुआ आप देखोगे, ये कार्बोनारी एक सीक्रेट सोसाइटी थी, उसके भी पार्ट रहे, और इन्होंने खुद जो है दो सीक्रेट सोसाइटीज को खोला, दो सीक्रेट सोसाइटीज को बनाया। एक तो young Italy, young Europe. Young Italy की हम बात करें 1831 में बन जाती है, यंग यूरोप की हम बात करें 1834 में बन जाती है, एक बर्न में बनी, एक मार्शले में बनी। अब इन्होंने जो सीक्रेट सोसाइटीज बनाई तो उसकी देखा देखी में इनसे लोग इतने इन्फ्लुएंस हो गए कि बाकी की और जगहों पर जो है, जो मिडिल क्लास जो था, मतलब ये जो बागडोर जो है कौन संभाल रहा है? मिडिल क्लास संभाल रहा है। भाई मैंने बोला लिबरल्स कौन थे? मिडिल क्लास के लोग थे। तो ये जो बागडोर है कौन संभाल कौन रहा है? ये जो सीक्रेट सोसाइटी से बना कौन रहा है? मिडिल क्लास के लोग बना रहे हैं जो पढ़ लिख गए। तो आप देखोगे यूरोप के और भी सही कई सारे इलाकों में ये जो सीक्रेट सोसाइटीज जो होती है ना बनने लगती हैं। होता है ना खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, तो इसका मतलब यही हुआ कि भाई जिस जैसे इंसान के साथ आप रहोगे तो वैसे ही आप में इन्फ्लुएंस आएगा। तो इनकी देखा देखी में और सारे जो नेशंस थे और सारे जो स्टेट्स थे वहां पर भी सीक्रेट सोसाइटीज फॉर्म होने लगी। तो इनका बहुत बड़ा रोल है कहीं ना कहीं ये nationalism की फीलिंग को डेवलप करवाना। तो इनके बारे में ना थोड़ा सा पढ़ लेना अच्छे से, क्योंकि एग्जाम में ना कभी कभी आ जाता है। और ड्यूक मेटरनिक ने ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया था इस, इस इंसान के बारे में। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट क्या दिया था कि the most dangerous enemy of our social order, कि जो हमारा सोशल ऑर्डर चल रहा है ना, यानी कि जो कंजर्वेटिव्स का जो एक पूरा सोशल ऑर्डर का मतलब क्या हुआ कि जो जो समाज में जो ये पूरा ऑर्डर हजारों सालों से चला आ रहा है, इसके लिए सबसे हमारा बड़ा बहुत बड़ा दुश्मन है ये इंसान। किसने बोला था? ड्यूक मेटरनिक ने, जो एक कट्टर रूढ़वादी था, ये जो एक कंजर्वेटिव था, पक्का कंजर्वेटिव था ये। उसने स्टेटमेंट दिया था किसके बारे में? ग्यूसेपे मजीनी के बारे में कि भाई जो हमारा सोशल ऑर्डर चल रहा है ना, इसके लिए सबसे खतरनाक एनिमी है ये हमारा इंसान, इसको या तो निकालो या तो मार दो इसको। हाँ ऐसा कुछ इनको कई बार मारने की भी कोशिश की गई, लेकिन ये अपनी आइडियोलॉजीज को आइडियोलॉजी को स्प्रेड करवाने में ना काफी ज्यादा हद तक ये इन्हें आ, ये सक्सेस रहे, ठीक है ना। तो इन्हीं के बारे में थोड़ी सी बात की जा रही है। तो देखो यहाँ पर इनको जनोआ में इनका बॉर्न हुआ था 1807 में। ये सारी चीजें ऑलरेडी मैंने आपको बता दी हैं। इन्होंने फिर अंडरग्राउंड सोसाइटीज फॉर्म की, है ना, यंग इटली मार्शले, है ना, 1831 में देखोगे, और यंग यूरोप 1834 में, ये दोनों सीक्रेट सोसाइटीज जो है इन्होंने फॉर्म की। अब यहाँ पे ना इनका इनका अलग मानना था, इनकी थोड़ी अलग आइडियोलॉजी, क्या बोलते थे, इनकी आइडियोलॉजी क्या थी, तो Mazzini believe that God had intended nation to be natural unit of the mankind. अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि देखो कि ये हमारे जो भगवान है ना, मतलब इनके इनका मानना यह था, स्टेटमेंट का मतलब यह है कि ह्यूमैनिटीज से बढ़ के ना कुछ हो ही नहीं सकता, है ना। और एक ह्यूमैनिटीज कैसे डेवलप हो सकती है कि जब सब में प्यार होगा, एक साझा पहचान होगी, सब एक दूसरे से एक ब्रदरहुड वाली जो फीलिंग होगी, और इन सारी चीजों को मिला के क्या बनेगा, एक नेशन बनेगा। तभी तो उन्होंने स्टेटमेंट दिया ना कि भाई God had the intended nations to be natural units of the mankind. अब जो नेशंस होते हैं ना, वो एक नेचुरल यूनिट है मैनकाइंड की, ह्यूमैनिटी की, मानवता की। सब में भाईचारा होगा यार, सब मिलकर रह रहे हैं, तो यही इसी से क्या फॉर्म होगा, इसी से नेशन फॉर्म होगा, है ना। So Italy could not be continue to be the patchwork of small states and kingdom. तो इनका मानना था कि जो इटली, क्योंकि इटली के थे और इटली भी उस टाइम पे सेवन पार्ट्स में डिवाइडेड था, हाँ, और उस टाइम पर आप देखोगे इनका मानना यह था कि जो इटली है ना, ये स्मॉल स्मॉल पैचेस में ना डिवाइड नहीं हो सकता। हमारा इंडिया भी तो डिवाइडेड था ना, बहुत सारी रियासतें थी हमारे इंडिया में। अगर आप इंडिया की हिस्ट्री के बारे में पढ़ोगे तो ये देखो सारी चीजें एक तरह, एक जैसी होती है। हिस्ट्री में हमेशा याद रखना, हिस्ट्री में आप हमेशा याद रखना कि सिर्फ यू नो कैरेक्टर्स चेंज हो जाते हैं, बाकी चीजें सारी बेस वही रहता है। टाइम चेंज हो जाता है, कैरेक्टर्स चेंज हो जाते हैं, बाकी बेस वही रहता है कि हमारी इंडिया में भी वही हाल था, ये भी वही, यहाँ पे भी वही हाल है। तो इटली भी उस टाइम पर डिवाइडेड था बहुत सारे स्टेट्स में, उन सारे स्टेट्स में, सात स्टेट्स में अलग अलग किंगडम जो थे वो रूल करते थे। तो मजीनी ने बोला था कि हमारा जो स्टेट है ना, हमारा जो पूरा इटली का स्टेट जो है वो अलग अलग पैचेस में डिवाइड नहीं हो सकता, हमें इसको एक करना होगा, हमें उसको एक नेशन बनाना होगा। तो ऐसा मानना था किसका, मजीनी का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक आप बोल सकते हैं रिवॉल्यूशनरी थे, इनके बारे में थोड़ा पढ़ लेना, आ जाता है एग्जाम में, दो तीन चीजें चार चीजें आ जाती हैं, तो कॉन्सेप्ट जो है क्लियर होना चाहिए, बाकी रट्टा नहीं मारना, ठीक है, रट्टा बिल्कुल नहीं मारना, है ना। अब बात कर लेते हैं किसके बारे में, आपने मैंने थोड़ा सा आपको बता दिया, ठीक है ना। अब मैंने आपको क्या बताया इसके बारे में, इस, इस टॉपिक को पढ़ने से पहले हमने 1815 से 30 के बीच में क्या हुआ ये हमने जाना, हुआ कुछ भी नहीं, बस सीक्रेट सोसाइटीज फॉर्म हो रही थी और लोग जो अपने आइडियोलॉजीज को स्प्रेड कर रहे थे, बस यही हुआ। और फाइनली बम कब फूटा, तो बम फूटा 1830 में, 1830 में। अब उस टॉपिक के बारे में जो है हम इसमें पढ़ने वाले हैं, क्या हुआ 1830 में, कैसी कैसी चीजें हुई 1830 में, उसके बारे में हम जो है बात करने वाले हैं, है ना। अब देखो हुआ क्या, as conservative regime tried to consolidate their power. अब जो कंजर्वेटिव रिजीम जो थी, यानी कि भाई, यानी कि कौन, वेना के जो लोग थे, चार जो लोग थे, राजा, मतलब जब भी ये बात हो ना कंजर्वेटिव रिजीम, इसमें कौन आएंगे, इसमें एरिस्टोक्रेट्स आएंगे, राजा वगैरह आएंगे, वो सारे लोग आएंगे, है ना। तो ये लोग अपनी पावर को कंसोलिडेट करने में लगे हुए थे कि जितना हो सके उतना जो है हमने पावर को कंसोलिडेट करते हैं, और जो लिबरल नेशनलिज्म जो है ना उसको जितना हो सके उतना उन्होंने सप्रेस करने की सोची कि भाई जितना हो सके इन लोगों को दबाओ, वरना ये लोग अगर एक बार उठ खड़े हुए ना तो फिर मुश्किल हो जाएगी, है ना। Liberal and nationalism came to be increasingly associated with the revolution in many regions of the Europe. अब हुआ क्या भाई, अब देखो तुम कब तक दबा के रखोगे, है ना, पंद्रह साल हो चुके थे, अब लोगों को तुम कब तक, क्योंकि 1789 में जो रिवॉल्यूशन हुआ था वो भी ऐसे ही हुआ था, लोग बहुत परेशान हो गए थे यार, मतलब बहुत परेशान थे। आपने अगर वो स्टोरी सुनी होगी फ्रेंच रिवॉल्यूशन वाली, तो लोग बहुत परेशान थे। उसके बाद तो पानी सर से ऊपर चला गया था, उसके बाद ही रिवॉल्यूशन हुआ था। तो यहाँ पर भी कुछ वैसी सिचुएशन क्रिएट हो गई थी जो 1789 में क्रिएट हुई थी कि लोग बहुत परेशान हो गए थे और पानी सर के ऊपर चला गया था। फाइनली जो है यहाँ पर रिवॉल्ट हो जाता है 1830 में। सबसे पहले मैं बात करूंगा फ्रांस की, उसके बाद बेल्जियम की बात करूंगा, उसके बाद मैं ग्रीस की बात करूंगा, उसके बाद इस लेक्चर को मैं खत्म करूंगा, ठीक है ना। एंड तक रुकना भाई, स्टोरी की तरफ सुनना, बहुत ही मजा आएगा, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर भी लिखा हुआ है, revolutions were led by the liberal nationalist belonging to the educated middle class. जो भाई यहां पर जो भी एक रिवॉल्यूशन हो रहा था, जो भी यहां पर आप बोल सकते हो जितने भी रिवॉल्यूशन हो रहे थे, that were led by educated middle class. तो ये तो मैं ऑलरेडी बता दिया, इसमें कुछ नया नहीं है कि जितने भी रिवॉल्यूशन हुए थे इसमें एजुकेटेड मिडिल क्लास जो कि अपने आप को लिबरल्स बोलते थे उनके द्वारा ये जो है ये शुरू किए गए थे, ठीक है ना। अब क्या हुआ सुनो, अब हाँ, अब यहां पर थोड़ी सी कहानी सुनते हैं कि अब हुआ क्या, इन सबका हुआ क्या। 1813 तक इन्होंने जो भी रिवॉल्यूशन वगैरह करना था, जो भी सीक्रेट सोसाइटीज बनानी थी वो डेवलप कर ली। तो पहला जो अपहीवल हुआ था वो हुआ था फ्रांस में, है ना। कब की बात है ये? <clears throat> जुलाई 1830 की। जुलाई में दो चीजें हुई थी, एक जुलाई रिवॉल्यूशन भी आपकी बुक में दे रखा है एनसीईआरटी में, उसके बारे में बात करेंगे। और फ्रांस में 1830 में क्या हुआ, हुआ ये कि फाइनली जो बर्बन किंग जो था उसको उखाड़ के उसको ओवरथ्रो कर दिया जाता है। ओवरथ्रो करने के बाद यहां पर फिर से फ्रांस में क्या आ जाता है, फिर से फ्रांस में एक कॉन्स्टिट्यूशनल, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ जाती है। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की क्या होती है, जो 1789 के बाद आई थी। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की क्या होती है कि एक ऐसा कंट्री है, एक ऐसा स्टेट जहां पर कॉन्स्टिट्यूशन भी है और जहां पर राजा भी है, लेकिन जो राजा की जो पावर्स है उस पर लिमिट्स कौन लगा रहा है, उस पर लिमिट जो है कॉन्स्टिट्यूशन लगा रहा है। And this is called constitutional monarchy, where the power of the king are limited by, powers of the kings are limited by constitution. जहां पर जो पावर होती है किंग की उस पर लिमिट कौन लगा देता है, कॉन्स्टिट्यूशन लगा देता है। यहां पर नेशनल असेंबली भी होती है, यानी कि पार्लियामेंट भी होता है, और यहां पे जो भी डिसीजंस लिए जाते हैं वो जो पार्लियामेंट में लोग बैठे हुए हैं ना उनके थ्रू लिए जाते हैं। तो ऐसा कुछ सिस्टम जो है फिर से फ्रांस में डेवलप हो गया। मतलब फ्रांस में एक तरह से आप बोल सकते हो फ्रांस फिर से एक इंडिपेंडेंट स्टेट बन जाता है 1830 में। और यहां पर राजा किसको बनाया जाता है, यहां पर लुई फिलिप, है ना, लुई फिलिप को जो यहां पर राजा बना दिया जाता है, हेड ऑफ द स्टेट बना दिया जाता है। लेकिन इसको कंट्रोल कौन करेगा, कॉन्स्टिट्यूशन। तो ऐसा कुछ होता है फ्रांस में। मतलब फ्रांस में सब कुछ सही हो गया, नहीं अभी सही नहीं हुआ, अभी एक अपीवल और होगा। कब होगा, 1848 में। 1848 में एक अपीवल और होगा फ्रांस में। फ्रांस को थोड़ा होल्ड करके रखना, फ्रांस तो भाई आपको एंड तक पीछा नहीं छोड़ेगा चैप्टर में, क्योंकि सब कुछ शुरू ही फ्रांस से हुआ है। तो 1830 में फाइनली कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की फ्रांस में आ जाती है। उस लुई फिलिप जो था उसको राजा बना दिया जाता है और जो बर्बन किंग जो था ना उसको ओवरथ्रो कर दिया जाता है, उसको उखाड़ के फेंक दिया जाता है, ठीक है। ये सारी चीजें हुई, है ना। अब यहाँ पे ये स्टेटमेंट दे रखा है भाई, है ना, ये किसने बोला था, <laughs> मैटरनिक ने बोला था कि when France sneezes rest of the Europe catches cold. तो ये स्टेटमेंट मैंने ऑलरेडी आपको उसका मतलब बता दिया, ठीक है। अब क्या हुआ भाई, अब सुन लो जुलाई रिवॉल्यूशन के बारे में। ये जो जुलाई रिवॉल्यूशन है ना, किसके बारे में, बेल्जियम के बारे में। आप बेल्जियम जो आप देखोगे थोड़ा सा नेबर कंट्री है किसका, फ्रांस का। अब।
पहले जो बेल्जियम था ना, बेल्जियम पार्ट हुआ करता था किसका, यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड का। आज के टाइम पर नीदरलैंड और बेल्जियम दोनों अलग अलग स्टेट्स है, नेशन है। उस टाइम पर जो the United Kingdom of Netherland जो था उसका पार्ट हुआ करता था बेल्जियम। अब बेल्जियम जो था वो किससे अलग हो जाता है, नीदरलैंड से अलग हो जाता है। रिवॉल्यूशन हो जाता है बेल्जियम में भी, और बेल्जियम सीधा सीधा किससे अलग हो जाता है, नीदरलैंड से, यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड से अलग हो जाता है और एक अलग नेशन बन जाता है, ठीक है ना। तो वहां पे उसी की बात हो रही है। The July revolution sparked in uprising in the Brussels. Brussels मतलब एक कैपिटल है, ब्रुसेल्स किसकी कैपिटल है तो पता होगा आपको, ब्रुसेल्स जो है बेल्जियम की ही कैपिटल है, है ना, Brussels, which led to the Belgium breaking away from the United Kingdom of Netherland. तो उससे होता क्या है कि जो बेल्जियम जो होता है वो अलग हो जाता है नीदरलैंड से, ठीक है ना, ये हुआ। अच्छा, अब लास्ट टॉपिक की हम बात कर लेते हैं इस चैप्टर के, इस क्लास के चैप्टर, चैप्टर तो बहुत लंबा है, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। अब ये कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है, है ना, ये कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर मैं इसके बारे में थोड़ी सी बात करूं, हाँ थोड़ा सा देखो, है ना, अगर मैं बात करूं थोड़ा सा, आप थोड़ा सा ना आ, ये धागे में मोती परोने की कोशिश करना कि हमें पूरी एक माला बनानी है। अब सुनो यहाँ पे 1830 है ना, अगर हम बात करूं किसकी, एज ऑफ रिवॉल्यूशन की, दी एज ऑफ रिवॉल्यूशन की अगर मैं बात करूं तो यहां पे क्या हुआ है, तीन यहां पे हमने पढ़ा, तीन पढ़े क्या हमने, पहला पढ़ा फ्रांस में, है ना, है ना, फिर हमने पढ़ा जुलाई रिवॉल्यूशन के बारे में, जुलाई रिवॉल्यूशन के बारे में, है ना, कहां पर हुआ ये, बेल्जियम, ब्रुसेल्स की हम बात करें, बेल्जियम ब्रुसेल्स, ठीक है। और तीसरे की हम बात करेंगे हम Greece war of independence, Greece war of independence. इन तीनों के बारे में हमने पढ़ा। मैंने फ्रांस के बारे में बता दिया आपको कि जो लुई फिलिप था, जो लुई फिलिप है ना, इसको राजा बना दिया जाता है, फिर से कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ जाती है कहां पर, फ्रांस में, है ना। यहां पर जो बेल्जियम जो होता है वो सेपरेट हो जाता है, अलग हो जाता है, separated from United Kingdom of Netherland, है ना। अच्छा, अब इसकी हम बात करें, अब बात कर लेते हैं ग्रीस के बारे में, Greece, Greek Greek war of independence. अगर ग्रीक की हम बात करें ना, यहां पर बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। तो जैसे हम अंग्रेजों के गुलाम थे ना, तो यहां पर ग्रीक, ग्रीस की हम बात करें यूरोप में ही आता है, लेकिन यहाँ पे कंट्रोल किसका था, तो उस टाइम पर ना बहुत ही पावरफुल एम्पायर हुआ करता था, ऑटोमन एम्पायर, ऑटोमन एम्पायर। और ऑटोमन एम्पायर की हम बात करें तो ये जो ऑटोमन एम्पायर था ये एक मुस्लिम एम्पायर था, मतलब यहाँ पे जो किंग था वो मुस्लिम था और ये पूरा एम्पायर ही एक इस्लामिक एम्पायर था बेसिकली। और प्रॉब्लम क्या थी, ग्रीस जो था वो एक मेजोरिटी ऑफ जो ग्रीस में रहने वाले लोग थे Majority of the population of Greek were Christians, Christians थे, ईसाई लोग, ईसाई धर्म के लोग थे। अब प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम यहाँ पर रिलीजियस क्लैशेस होने लगते थे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ऑटोमन एम्पायर है ये अपनी जो कल्चरल चीजें जो है वो इन पर फोर्स करता था कि तुम भी यही मानो, है ना, होता है ना, इस्लाम को स्प्रेड करना चाहते थे ये लोग ग्रीस में। लेकिन अगर मैं ग्रीस की बात करूं ना तो ये कल्चरली बहुत रिच था, मतलब पूरे यूरोप का क्रैडल बोला जाता था किसको? ग्रीस को। यूरोप के कल्चर का क्रैडल किसको बोला जाता था? ग्रीस को बोला जाता था। क्यों? क्योंकि कल्चरली बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्रिश्चियंस के लिए। तो बाकी के यूरोप का, बाकी के यूरोप में जो देश हैं, मतलब जो भी स्टेट्स थे उस टाइम पर, उनका फुल सपोर्ट था किसको? ग्रीस को, ग्रीस के लोगों को। और कई सारे लोगों को जो एग्जाइल भी किया गया था इनके देश में। तो उन लोगों ने अपने आइडियाज को स्प्रेड करना शुरू किया, सपोर्ट किया। ग्रीस को बहुत ज्यादा बाहर से सपोर्ट आ रहा था। और फाइनली आप देखोगे यहाँ पे जो रिवॉल्यूशन था ना वो 1821 में शुरू हुआ था और 1832 में, है ना, इनको जो यहाँ पर इंडिपेंडेंस मिल जाती है। बहुत सारे जो पोइट्स वगैरह हैं, है ना, एक रोमांटिसिज्म यहाँ पे हुआ था। रोमांटिसिज्म टॉपिक हम आगे बात करेंगे क्या है रोमांटिसिज्म, लेकिन ये समझो अभी कि बहुत सारे जो पोइट्स हैं, जो हिस्टोरियंस हैं, फॉक सॉन्ग, फॉक सॉन्ग जो हैं, इन, इन, इन सारी चीजों ने जो है आप बोल सकते हो कि ग्रीस में एक रिवॉल्यूशन लाया था। यहाँ पे कोई युद्ध वगैरह नहीं हुआ था, कोई बैटल नहीं हुआ था, कोई बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन नहीं हुआ था जहां पर लोगों की जान गई हो। एक तरह का रोमांटिसिज्म हुआ था यहाँ पर। अब ये क्या होता है ये मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये जान लो फिलहाल कि यहाँ पे पोइट्स हैं, जो बहुत बड़े बड़े हिस्टोरियंस हैं, इनका बहुत बड़ा रोल रहा है। फॉक सॉन्ग, फॉक सॉन्ग्स जो हो गए, इन सबका जो है बहुत बड़ा जो है योगदान रहा है ग्रीस को आजादी दिलाने में, ठीक है। अब जैसे एक यहाँ पर पोइट थे लॉर्ड बायरन करके नाम है उनका, इनके जो फॉक सॉन्ग्स जो हैं इन्होंने बहुत ज्यादा आप बोल सकते हो स्ट्रगल किया ग्रीस के आजादी में। लॉर्ड बायरन की बात हो रही है यहाँ पर, है ना। फिर आप देखोगे स्ट्रगल करते करते ही ये बीच में इनकी डेथ हो जाती है, इनको फीवर आ जाता है, ऐसा मतलब मारे नहीं गए थे, इनको फीवर आ जाता है और ये मर जाते हैं, लेकिन इनका बहुत बड़ा रोल रहा है यहाँ पर। और फाइनली आप देखोगे 1832 में, 1832 में जो ग्रीस जो था ना वो इंडिपेंडेंट नेशन बन जाता है, है ना। और ट्रीटी कौन सी साइन होती है? ट्रीटी साइन होती है ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल, है ना। ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल से ये एक इंडिपेंडेंट नेशन इमर्ज होता है, सिंपल इज दैट. इसको हम हिंदी में बोलते हैं कुस्तुनतुनिया की संधि, ठीक है ना। खैर याद करने की जरूरत नहीं है, ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल याद रखना आप लोग, ठीक है ना। तो आई होप आपको इतनी चीजें, मैंने इतनी जो कथा बताई है वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होगी। क्लियर हुआ ना? तो यहां पर वही लिखा हुआ है, देखो, है ना। अब ये सारी जो चीजें थोड़ा सा आपको याद हो गई होंगी, है ना। तो ग्रीस, ये सारी चीजें वही लिखी हुई हैं जो मैंने बताया आपको, वही लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ अलग नहीं लिखा हुआ। तो Greece had been part of the Ottoman Empire, है ना। ये मैंने ऑलरेडी पॉइंट आपको कवर करवा दिया था, ऑटोमन एम्पायर का part since the fifteen century, fifteen century से। और ऑटोमन एम्पायर की हम बात करें, बहुत ही पावरफुल एम्पायर हुआ करता था। सोच के देखो उसने 700 से 800 साल तक जो है रूल किया है इसने। Struggle for the independence among the Greek Greeks began in 1821। कब से शुरू हो गए थे? 1821 से, ठीक है ना। Nationalist in Greek got support from the other Greeks living in exile and also from many West Europe Europeans who had sympathies for the ancient Greek culture. समझ में आ गया? ये मैंने पॉइंट आपको ऑलरेडी बता दिया है कि भाई जिन लोगों को एग्जाइल दिया गया था, देश निकाला दिया गया था, उनसे सपोर्ट था। और यहां पर जो वेस्ट यूरोपियंस जो है ना, अगर मैं बात करूं, ये काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस थे ग्रीक कल्चर से, तो उनका भी सपोर्ट था इन्हें, ठीक है। और फाइनली क्या हुआ, फाइनली आप देखोगे यहाँ पर बहुत सारे जो पोइट्स और आर्टिस्ट वगैरह इनका बहुत बड़ा रोल रहा है। जैसे कि हम यहाँ पे बोला जा रहा है ना, Greece, Greece as the cradle of European civilization, European civilization का क्रेडल माना जाता है किसको, ग्रीस को। ठीक, क्लियर हुआ ना। अब यहाँ पे एक इंग्लिश पोएट है लॉर्ड बायरन, है ना, यहाँ पे इन्होंने फंड को ऑर्गेनाइज किया है ना, बाद में ये इन्होंने काफी फाइट भी की, वॉर किया इन्होंने, और यहाँ इनकी डेथ हो जाती है फीवर से 1824 में। तो इनको याद कर लेना, कभी कभी आ जाता है एग्जाम में। और फाइनली ट्रीटी ऑफ, है ना, Constantinople of the 1822 recognise Greece as an independent nation, है ना। इस ट्रीटी ने ग्रीस को एक as an independent nation recognise किया, है ना। तो ये थी कहानी हमारी किसकी भाई, ये थी कहानी हमारे आज के इस लेक्चर की। तो जिसमें हमने क्या कवर किया, इसमें बेसिकली हमने कवर किया कि क्या क्या चीजें हुई, रिवॉल्यूशन जो हुआ उसका क्या असर देखने को मिला, फिर हमने बेल्जियम के बारे में, फ्रांस के बारे में और ग्रीस के बारे में बात की। और अगली क्लास में हम बात करेंगे इसके बारे में, अगली क्लास में हम बात करेंगे यूनिफिकेशन के बारे में। 1848 में क्या हुआ फ्रांस में, फ्रांस एक रिपब्लिक कैसे बना, अभी क्या है, अभी तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है फ्रांस में, फ्रांस अभी रिपब्लिक कैसे बनेगा, मतलब प्रॉपर जो एक होता है ना डेमोक्रेसी जैसे आज चल रही है वो कब बना फ्रांस में, है ना। तो इन सारी चीजों के बारे में हम अगले क्लास में जो है बात करेंगे, ठीक है ना। तो आई होप आपको ये लेक्चर जो है बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो ये क्लियर हो गया लाइक भी कर देना, थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, और आपके कुछ रिव्यूज हैं, व्यूज जो है वो भी आप दे सकते हो कमेंट सेक्शन में, ठीक है ना। चलिए तो एंड करते हैं इस क्लास को, बाय बाय, टेक केयर।